मंगय वीरे, मुझे कहानी सुने बिना नीन नहीं आते मैं कहानी सुनाओंगा तो सोजेगी यह न कहानी है अंगरेजी राज के उस वक्त की जब सब लोग उनके खिलाफ एक जुट हो रहे थे सिवाए एक शक्स के क्यूंकि उसको लगता था कि अंगरेज भुरे नहीं है उसका नाम था मंगा घर के किसी स्याने आदमे को बला लो स्याना ही हो जी मैं वो तो उस दिन ऐसी बच्चों के साथ थोड़ा जिन्दगी की हर दौड में अबबल परिवार का सबसे लाइक लाडला काम दाम कुछ करना नहीं सारा दिन जरते ही रहना बस हाथों का तो पता नहीं पर उसके पैरों में जादू था नहीं पैसे नहीं ले सकते जी दादी के थी इससे शफाच ले जाती है क्या तुम नोकरी करोगे बंदूग मिलेगी जी तो डंडा बगरा सच धजबन ठन चले किधर बदली हुई है कैसे आज ये नजर अपनी ही दुनिया का राजकुमार था वह और एक दिन उससे अपनी राजकुमारी भी मिल गई राजकुमारी कॉट सर्गी पिछे कानी सुनी है चिपचप सुन नेनों से बढ़ ले आपके गाह में दिल लगया जी राजाती लड़कियों को यह रोपने से सर फट जाते हैं नकुगडाई है वे मार रही तेरी रग में रखने जाओ कानी राजकुमारी ने शुरू की है तो उसे ही कातम करनी चाहिए मैं अपनी इपोती का रिष्टा एक अंग्रेज के नौकर से कर दू नहीं जी आपको गलत फैमी हुई है जी अंग्रेज बुरे लोग नहीं है मार राजा के हुकम के मुताबिक आप सब को दौख खाली करना पड़ेगा कान्दी जी ने कहा है कानून से बढ़कर कुछ नहीं होता है कानून से बढ़काजा होता है लाला जी सारा गुसूर मंगे का है बहुत बुरा की है मंगे ने मैं मंगे उनी शट्टोंका दिया उसने हमको तुझे क्या लगता है? तुम लोग की तकलीफ का अहसास नहीं है? अगर तुझे तकलीफ का हसास रता है, फिरंगी नहीं फिरंगी फिरंगी को रاجकुमारी नहीं मिलेगी तु नो जादादी ना बनू मैंने सुनानी तर को कहानी कहानी आगे तुझे खुद नहीं आती झाल झाल